अब हमने डिसकस करना है जसे से पहले वाले जो आर्टिकल में थी हमने यह डिसकुशन करी थी कि इलास्टिक पोटेंशल एनर्जी का मिनिंग क्या होता है और उसे मैंने स्प्रिंग का एक्जामपल देखे समझाया था कि हां कि वहां पे तो आपनी पोडिशन में क्या होता है तो आप प्लाई करना है यह वापिस आजाएगा । है तो इस टाइक से हमने कहा करना है इस आर्टिकल को अंडेस्ट करना है तो देखते हैं हम इसमें किस टाइक से कर सकते हैं तो आपको यह चीज समझ आगी थी कि हां की आपके पास यहां पे कि इलास्टिक पोटेंशल अनर्जी का मीनिंग क्या होता है फीजिकली कि हां के बुझो इसके अंदर स्टोर हो रही है पर फिर भी मैं एक बार रेपीट कर देता हूं कि जैसे मान लीजिए मैंने क्या लिया यहां पे एक स्प्रिंग लिया क्लियर आप करते हो फोर्स अप्लाई करके इसको स्ट्रेच करते हो जब आप फोर्स अप्लाई करके इसको स्ट्रेच करते हो तो अपोजी डियरेक्शिन में क्या होती है एक फोर्स सेट अप होती है इक्वल अमांट की जिसे आप क्या बोलते हो रिस्टॉरिंग फोर्स बो क्लियर मतलब उसे हमने जादा स्ट्रेच नहीं करना अगर मैं उसे जादा स्ट्रेच करूंगा तो उसके अंदर पर्मानेंट चिंजी जा जा जाजए कि लास्टी सी की फैक्टर होना चाहिए कि आपने फोर्स अप्लाई करी तो स्ट्रेच हो गया मतलब वह एक्स्टेंड हो और जब आपने फोर्स को अटाई तो एकदम से अपनी पूदीशन में वापिस चलाई है मतलब अपनी पूदीशन को जो उसकी ओरिजिनल पूदीशन है उसको रिगेन कर ले तो इस टाइप से आपने क्या गरना है इस सिश को अंडरस्टेंड करना है अब देखिए मैंने यहाँ पर क्या गरना है इस को अच्छी तरह से समझने के लिए मतलब इसका जो एक्स्प्रेशन है कि हम किस टाइप से यहाँ पर ड्राइप कर सकते हैं वो चीज़ देखिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर क्या किया यह सर्फिस कंसीडर करें लाइस यह पॉइंट मेरे पास मांस प्रिक्स है और यहाँ पर मैंने एक स्प्रिंग लिया है और इस स्प्रिंग को मैंने अटेच किया है विड्दा मांस स्मॉल है कि अब इने इसकीनक्श स्टु inacetont एफ शो करनी है कि मैंने इसे स्ट्रेच कर दिया निए तो यह मास यहाँ पर आ गए क्लिए और जैसे मैं कह सकता हो कि इसका conservation लेना है अगर इसके the starting लिए तो आप इसकाflora Channel रहुए तो आपकी असेची स्टीलीं तो यहां से यहां तर इसकाड़िए इसके इतना है एक्स क्योका आप के पर इंस्ट करता आपने force को कहाँ पे apply किया था इस direction में clear कि वो extend हो गया तो आपके पास opposite direction में यहाँ पे क्या होगी restoring force setup होगी clear समझ में आया तो इस case में हमने क्या करना है वरगदन calculate करना है और वही जो वरगदन होगा यहाँ पे potential energy form में क्या होगा setup होगा इससे पहले इसमें हमने कुछ concept समझने है क्या कि आप जितनी force लगा रहे हो उसी साब से उतनी restoring force क्या और यह setup होगी this is the restoring force जो restoring force होगी वो क्या होगी proportional to the displacement होगी clear मतलब जितनी restoring force इसमें setup होगी है उतनी ही आपके पास क्या होगी displacement होगी clear जब मैं यहाँ proportionality को equality में change करूँगा तब यहाँ पे constant आएगा k और k जो हमारे पास यहाँ पे है इसे हम बोलते हैं force constant यह जो k है ना मेरे पास इसे हम बोलते हैं force constant या फिर हम इसे बोल देते हैं spring constant clear मतलब जितनी ज़्यादा force अप्लाई हो रहे है उतनी ही restoring force setup हो रही है clear और यह जो यहाँ पे मेरे पास negative sign है तो यहाँ पे negative sign का meaning कहीं negative sign यहाँ पे क्या signify करता है कि माल लिजिए मेरे पास displacement हो रही है इस direction में restoring force setup हो रही है इस direction, मतलब क्या है, कि आपके पास जो restoring force होगी, वो opposite direction में होगी as that of the applied force, clear, या फिर आप कह सकते है as that of the displacement, मतलब restoring force displacement के क्या होगी, opposite होगी, या फिर वो applied force के क्या होगी, opposite होगी, clear, पर अगर मैं F को क्या treat करता हूँ, यहाँ पे applied force, तो आपके बस यहाँ minus नहीं आएगा, then फ spring constant है, अब यहाँ पर मैं spring constant को explain कैसे कर सकता हूँ, इसकी definition कैसे लिख सकता हूँ, जिसे मान लीजिए, मेरे पास F equal to kya है, minus kx, अगर मैं x का value यहाँ पर one put कर देता हूँ, तो F आपके पास किसके equivalent आजाएगा, minus k, clear, मतलब जो आपके पास force constant है, और we can say the spring constant, वो किसके equal है, force के equivalent है, restoring force के equivalent है, ठीक है, जब spring में कितनी displacement होगी by the factor of unity, जब उसमें unit displacement होती है, तो जो force constant होता है, वो किसके equivalent होता है, restoring force के, and this is numerically equal, कि आपको बता है, numerical word जो मैं use करता हूँ, physics में, वो मैं कभी use करूँगा, जब negative sign होता है, क्योंकि numerical का मतलब मैंने इसका magnitude ले गया, तो व negative को compensate कर देगा, अगर वो negative को compensate कर देगा, तो f किसके equivalent आजएगा, k, k, तो मतलब जो spring constant है, और force constant है, वो numerically equal होगा, किसके, force के, restoring force के, stored in the spring, when the spring is get displaced by the factor of unity, clear, मतलब by the distance of unity, अगर वो displaced हो जाता है, अब दिखिए इसके ऐसे unit क्या होगी, आपके बास जो k है, वो एक तरह से क् minus f by x है, तो ये मेरे पास क्या होगा, newton per meter, ये इसके क्या होगे, s unit, और इसके dimensional formula क्या बनेगा, इसको आप ऐसे लिख सकते होना, m1, l1, t-2, और x के क्या है, आपके बास l1, तो क्या आजाएगा, m1, l0, t-2, तो ये मेरे पास क्या आजाएगे, इसका dimensional formula, clear, अब देखिए यहाँ पे ना मैंने क्या करना है, force और displacement में, graph plot करना है, अगर मैं displacement x और force f में, graph plot करता हूँ, तो आपको बते ये, कि ये इसके directly proportional है, then आपके बस graph क्या आएगा, straight line आजाएगा, clear, और यहाँ से हमें ये भी information मिल जाती है, कि आपके बस जो force constant है, वो कि is equal to minus of f by x, एक तरह स मैं कहा सकता हूँ, और k is inversely proportional to length, clear, length के क्या होगा, वो inversely proportional है, तो अगर आप यहाँ पे graph plot करते हो, l और force constant के बीच में, clear, तो आपके बस क्या है, ये इसके inversely proportional है, then graph हमारे पास क्या हैगा, यहाँ पे इस type से आजाएगा, clear, तो इस case में क्या होगा, यह simple basic terms discuss होगी, अब इ हमने क्या करना है, यहाँ पे derivation करने है, derivation देखें हम किस type से करें है, देखें हमें ये चीज़ पता है, कि मैंने energy calculate करने है, और energy के लिए पहले वरकडन और वरकडन से पहले small amount of वरकडन, clear, तो आपको पता है कि यहाँ पे small amount of वरकडन क्या होगा, dw equal to क्या होगा, f dot dx, clear, आप देखें, यहाँ पे मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ, f dx, clear, और यहाँ पे मैंने इसे लिखा, cos theta, आपको अभी relation बताया था, f equal to क्या है, minus kx, पर यहाँ पे एक चीज़ का ध्याम देना, कि यहाँ पे यह जो मेरे पास force है, यह कौन सी force है, मेरे पास restoring force है, clear, तो 180 degree, तो मैं यहाँ पे क्या put कर देता हूँ, theta के place पे 180 degree put कर देता हूँ, तो मेरे पास यह आगए, cos 180 कितना होता है, minus 1, तो यह आपके पास आगए, minus f dx, तो f का value कै है, minus kx, तो मैं put कर देता हूँ, minus kx dx, तो minus minus क्या होगा, plus kx dx, तो यह मेरे पास क्या आजाएगा, small amount of warranton आ करूँगा, इसकी integration करूँगा, kx dx, और integration कहां से होगी, पहले displacement 0 थी, और मैं arbitrary distance, मतलब किसी distance x सब गया, तो मेरे पास यह आगए, अब मैंने क्या करना है, यहाँ पे, k को common ले लेना है, और यहाँ पे क्या होगा, 0 to x, x into dx, अब इसका गया होता है, x square by 2, आप तो practice होई x square by 2, and from 0 to x, यह मेरे पास आगया, और आप क्यो बुट करोगे, upper minus lower limit, तो मेरे पास यहाँ पे क्या आजाएगा, half kx square, तो यह मेरे पास work done आजाएगा, जो spring के अंदर क्या हो जाएगा, store हो जाएगा, तो यही मेरे पास क्या होगा, work done होगा, और इसको मैं ऐसे भी लिख स सकता हूँ, this work done is equal to the potential energy, क्योंकि पर्टिकुलर position की corresponding है, तो क्या expression आएगा, half of kx square, और इसे ना, हमें यहाँ से एक knowledge यह भी मिलती है, अगर मैं यहाँ पे graph plot करता हूँ, energy के लिए जैसे मैं graph plot करता हूँ, यह मालनी चीए potential energy है, and this one is a displacement x, और अगर आपके बस displacement होती है, 0, x equal to 0, तो potential energy क्या होगी, 0 होगी, मतलब point मेरे पास यहाँ पे आ जाएगा, जब यह x distance maximum होगा, तो potential energy maximum, तो मतलब एक तरह से आपके पास क्या आजाएगा, इस type के graph आजाएगा, like this, मतलब यहाँ पे 0 के about 0, otherwise क्या होगी, maximum होगी, और अगर मैं यहाँ पे किसको शोगरना जाता हूँ, kinetic energy को, तो kinetic energy क्या होगी, आपके पास इससे opposite चलेगी, like आप उसको ऐसे शो कर सकते हो, like this, मतलब यहाँ पे आपके पास क्या होगी, potential energy minimum होगी, वहाँ पे kinetic energy maximum होगी, ताकि total energy क्या रहे, same, because you know, total energy is the sum of the kinetic and the potential energy, और आपको बता है, जहाँ पे मेरे पास यह जो होगी, यह क्या होगी, potential energy, और यहाँ पे जो mark आपके पास एक इसके लिए है, kinetic energy के लिए, तो जहाँ पे potential energy minimum होगी, वहाँ पे kinetic energy maximum, और अगर मैं यहाँ पे यह plot कर दूँ, तो यह आपके पास क्या होगी, total energy, तो वो हमेशा क्या रहेगी, constant right, मतलब इस type से हम क्या कर सकते हैं, show कर सकते हैं, clear, but this point represent the maximum amplitude, मतलब जैसे आप इसका मान लो, यहाँ पे minus A है, और यहाँ पे plus A है, ठीक है, तो maximum value को इसकी represent करेंगे, तो इस type से हम क्या कर सकते हैं, इस factor को discuss कर सकते हैं, clear, तो mainly graph करना इतना important नहीं है, but the derivation is very very important from examination point of view, clear, any doubt?